ये चारो नियम है, वात, पित और कफ को संतुलित रखने के लिए, अब वात, पित, कफ तीनों एक साथ आपके संतुलित रहें, तो उसके लिए पहला नियम है, खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना, ये पहला नियम है, आप बोलेंगे ये तो बड़ी मुश्किल खाना खाते ही पानी पीते हैं हम तो सब के सब और बिना पानी पीए खाना ही नहीं खाते हैं कई लोग तो खाने से जादा पानी पीते हैं खाना कम खाते हैं पानी जादा पीते हैं अब आप मुझे पूछोगे क्यों नहीं पियें? कारण बता दो. कारण मैं बताना चाहता हूँ सरल भाशा में. हम जब खाना खाते हैं न तो पेट में सारा खाना इकठा होता है. पेट में एक इस्थान होता है उसको हम कहते हैं जर्ठर. संस्क्रित में हिंडी में जठर कहते हैं. अंग्रेजी में उसको эпigastrium कहते हैं. हिंदी में कुछ लोग उसको आमाशेगी कहते हैं. ये जठर चोटा सा इस्थान है. आपके पेट में ना भी है ला? उसके left side में बाई तरफ छोटा सा इस्थान है सारा खाना आपका इसी इस्थान पर आता है जो भी आप खाते हो रोटी, चावल, दाल, सबजी, दू, दही कुछ भी खाओ, सब कुछ जठर में आता है अब जठर में जैसे ही खाना इकठा होता है तो उसमें आग जलती है और उस आग को कहते हैं जठर अगनी मिला के बोल देते हैं जठर अगनी आप जैसे ही खाना खाते हो पेट में जठर में अगनी जलती है वो अगनी खाने को पचाती है और अगनी खाने को ऐसे ही पचाती है जैसे रसोई घर की अगनी खाने को पकाती है आपके रसोई घर में आप अगनी जलाओ उसके उपर दूद रख दो दूद में थोड़ा चावल डाल दो अगनी जब तक जलती रहेगी खीर तब तक बनती रहेगी आप घर में अगनी जलाओ उसके उपर पानी रग दो उसमें डाल डाल दो डाल की पकने की क्रिया तब तक चलेगी जब तक अगनी जलेगी ऐसे ही पेट में होता है जैसे ही आपने खाना खाया पेट में अगनी जलती है और जब तक अगनी जलती है तो खाने के पचने की क्रिया चलती है जैसे रसोई घर में खाना पकाते हैं वैसे ही पेट में भी खाना पकता है इसी को हम पचने की क्रिया कहते हैं अंग्रे जी में उसको डाइजेशन कह देते हैं तो आपने खाना खाया पेट में अगनी जल गई अब वो खाने को हजम करेगी पचाएगी अब मुझे एक प्रश्ण का उत्तर दौाव कि जैसे ही आपने खाना खाया पेट में अगनी जल गई और वो खाने को पचा रही है तुरंत आपने गट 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 पानी पी लिया और खूप ठंडा पानी पी लिया बरफ में लाया हुआ पानी पी लिया फ्रिज का पानी पी लिया क्या होने वाला है अगनी जलेगी की बुझेगी अगनी के उपर पानी डालो तो अगनी और पानी की दोस्ती नहीं है दुश्मनी है पानी अगनी को बुझा देता है तो आपने खाना खाया अगनी जली पीछे से गटगट पानी पी लिया अब अगनी शान्त हो गई अब खाना पचेगा नहीं तो वो पेट में पड़ा पड़ा सड़ेगा और सड़ा हुआ खाना सौ से जादा विश पैदा करेगा और वो सौ विश आपकी जिन्दगी को नरक बना देंगे और जिन्दगी भर आप बीमार पड़े रहें आपको मालूम है कई लोग कहते हैं मुझे पेट में बहुत गैस बनती है यह गैस उन्ही को बनती है जिनका खाना हजम नहीं होता कोई लोग कहते हैं कि मुझे पेट में जलन होती है ये जलन उनी को होती है जिनका खाना पचताने कोई कहते हैं कि मेरे पेट में एक बेगदम गुम हो जाता है फूल जाता है ये सब वो लक्षन हैं जब खाना पचताने तो खाना पचेगा नहीं तो सड़ेगा सड़ेगा तो विश पैदा करेगा और वो विश आपको बीमार करेंगे इसलिए महरशी बागवट ने कहा खाना खाते ही पानी मत पियो समझने आया फिर आप बोलोगे कितनी देर तक नहीं पिये कम से कम एक घंटे तक एक घंटे बाद पानी पियो आप बोलोगे जी एक घंटा क्यों ये जो अगनी जलने की क्रिया है ये लगवग एक घंटे तक ही चलती है पेट में उसके बाद अगनी अपने आप शान्त हो जाती है उसके बाद पानी पी लो तो खाना अगर दस बजे खाया तो ग्यारे बजे पानी पी ओ ग्यारे बजे खाया तो बारे बजे पी ओ बारे बजे खाया तो एक बजे पी ओ एक घंटे बाद पानी पी ओ अब आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि खाना खाने के पहले पी लें क्या हाँ पी लो 40 मिनट पहले पेट बर के पानी पी लो आप और एक सवाल पूछ सकते हो, क्या अच्छा ठीक है, खाने के बाद पानी तो नहीं पिएंगे, कुछ और पी सकते हैं क्या पानी को छोड़ कर, तो उसके लिए बागवट्टी जी कहते हैं, कि खाने के तुरंत बाद अगर पीना है, तो दही की लसी पियो, मठा, खाने के अगर तुरंत पीना है, तो फलों का रस पियो, गन्य का रस पिलो, संत्रे का रस पिलो, मुसम्मी का रस पिलो, अनार का रस पिलो, अब आप कहोगे, यह सब महंगी महंगी चीज़ें बता रहे हैं, गन्य का रस, संत्रे का रस, अनार का रस, पैसे तो हैं नहीं, तो सबसे स तो खाना खाने के बाद या तो दही की लसी पियो या रस पियो और एक तीसरी चीज है दूद पी सकते हैं तो खाने के तुरंद बाद पीना है तो कोई फल का रस खाने के तुरंद बाद पीना है तो दूद पानी एक घंटे बाद पियो और अगर एक बात ध्यान रखो तो अ पीना अच्छा और रात का खाना खाएं तो दूद पीना अच्छा जो लोग इस नियम का पालन कर सकते हैं जिन्दगी में कभी भी असी रोग उनको नहीं हो सकते बात पितकफ तीनों ही इस एक छोटे से नियम से संतुलित रहते हैं तो यह पहला नियम मैंने आप से कहा दूस पिलास लगा लिया गटा-गट उसको खाली कर दिया यह तरीका गड़बड एक गूट पानी दो गूट पानी एक बार में उतना ही पीऊ आप बोलोगे यह क्या चक्कर है बात ऐसी है कि एक गूट पानी जब हम पीते हैं तो मूँकी लार पानी के साथ मिलकर पेट में पेट में अमल बनता है मूमें लार चारी होती है तो यह चार को अमल में मिला दिया जाए और यह अच्छे तरीके से मिलकर पेट में जाए तो कभी भी कोई व्यक्ति के पेट को अमलता नहीं होती एसीडिटी नहीं होती और पेट में अमलता नहीं होती और जिनके रक्त में अमलता नहीं होती उनकी जिन्दगी में कभी भी वात पित कफ के असंतुलन की इस्थिती पैदा नहीं होती इसलिए पानी घूट घूट करके पीना मैं आपको एक छोटा साथ मेरा अब्जर्वेशन बताता हूं परीक्षा आप भारत देश में या दुनिया में कहीं भी जाओ मनश्य को छोड़ कर पशू पक्षियों को देखना शुरू करो वो पानी कैसे पीते हैं किसी चड़िया को पानी पीते हुए देखो किसी पक्षी को पानी पीते हुए देखो वो चोच के एक बून के बराबरी पानी उठाता है एक बार में एक बून पान दिलेगा फिर थोड़ी देर चोच चलाएगा फिर पिएगा फिर दूसरी बून लेगा फिर चोच चलाएगा फिर पिएगा फिर तीसरी बून एक एक गून पक्षी पानी पीता है कुत्ते को पानी पीते हुए देखो चाट चाट के पानी पीता है शेर को पानी पीते हुए देखो चाट चाट के पानी पीता है जितने जानवर चाट कर पानी पीते हैं जितने पक्षी एक एक घूट पानी पीते हैं किसी भी पक्षी और किसी भी जानवर को डाइबिटीज नहीं है किसी को अर्थराइटिस नहीं है कोई पक्षी ओवरवेट नहीं है कोई पशू ओवरवेट नहीं है वो सब स्लिम और ट्रिम है क्योंकि वो इतने होश्यार है पानी चाट के पीते हैं या घूट घूट करके पिते। अब मुझे ये हैरानी होती है कि ये पशू पक्षियों को कौन सिखाता है वो अपने जन्म से ये ज्ञान सीख के आते उनका कोई गुरू नहीं है उनका कोई विद्याले नहीं है उनके कोई प्रसिक्षन शविर नहीं लगते फिर भी उनको इतनी अकल है कि पानी घूट घूट पीना और हम ये मनुष जिनके इतने गुरू इतने विद्याले इतने कॉलेज सीखने वाले सिखाने वाले और हम मूर्खों के मूर गटा गट गटा गट पानी पीते रहे तो पानी पीने का तरीका बदल दो घूट घूट भरके पानी पियो ये दूसरा नियम है तीसरा नियम है कि जिन्दगी में कितनी भी प्यास लगे ठंडा पानी कभी बत पियो बरफ डाला हुआ पानी है फ्रिज में रखा हुआ पानी वाटर कूलर का पानी है जिसका तापमान बहुत कम है ये कभी मत पीना क्यों? क्योंकि शरीर आपका गरम है और पानी ठंडा है अब होता क्या है? वो मैं समझाता हूँ सरल भाशा में पेट तो गरम है अब इसमें ठंडा पानी डाल दिया आपने तो अंदर जगडा होता है और जगडा क्या होता है? या तो पानी पेट को ठंडा करेगा या पेट पानी को गरम करेगा अगर पानी ने पेट को ठंडा कर दिया तो पेट के ठंडा होते ही हिर्दे ठंडा होता है हिर्दे के ठंडा होते ही मस्दिश ठंडा होता है मस्दिश के ठंडा होते ही आदमी ठंडा होता है और आदमी ठंडा होते ही राम नाम सत्य होती है आपको मालू है जब शरीर ठंडा पढ़ जाता है तो ठंडा पानी क्यों पी रहे हो भाई, बंद कर दो कोई जानवर ठंडा पानी नहीं पीता, कोई पक्षी नहीं पीता तो आप ये ठंडा पानी पीना बंद करो, साधा पानी पीना शुरू करो और गर्मी के दिनों में बहुत अगर आपको तकलीफ है तो मिट्टी के घड़े का पानी पी लेना, फ्रिज का और बरफ का नहीं पीना ये तीसरा नियम है, और चौथा और आखरी नियम है कि आप सवेरे ही सवेरे जब सो कर उठते हो, तो सबसे पहले पानी पीओ जैसे ही आपकी आँख खुल गई, तो पहले दो-तीन गिलास पानी पी लो उसके बाद आप टॉयलेक्ट में जाओ, उठते ही पानी पीओगे तो दो फाइदे हैं पहला फाइदा ये है कि पानी पेट में जाकर बड़ी आँथ को साफ करता है और जैसे ही बड़ी आद की सफाई होगी, पेट पे दबाव पड़ेगा और आप संडास घर में जाएंगे, दो-तीन मिनट में पेट आपका साफ हो जाएगा जिनका पेट सुबह एक बार में साफ हो जाता है, उनकी जिन्दगी में कभी रोग नहीं आता इसलिए सुबह-सुबह उठते ही पेट साफ होगा ज़रूरी और उठते ही पानी पियोगे, तो मुँ की जो लार है, वो पानी के साथ मिलकर अंदर जाएगी सुबह पेट में ऐसिड की मात्रा जादा होती है इसलिए लार का पेट में जाना बहुत जरूरी है इसलिए सुबह उठते ही पानी पीना बहुत जरूरी है ये चार नियम है आयोवेद के एहला नियम खाना खाने के एक गंटे बाद पानी पीना दूसरा नियम पानी को हमेशा घूट घूट भरके पीना तीसरा नियम कभी भी जिन्दगी में ठंडा पानी नहीं पीना और चोथा और आखरी नियम सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पीना चार नियमों का पालन जो भी अपने जीवन में कर सकता है वो वात पित कफ तीनों को संतुलित रख सकता है और जिसका वात पित कफ संतुलित है उसके जीवन में भीमारी नहीं आती है और जो भीमार नहीं पढ़ते हैं वो स्वस्थ और तंदृस्थ और सुखी रहते हैं उनकी जिन्दगी का खर्चा कम होता है और देश का भी बहुत सारा पैसा बचता है आप खोशायद मालूम है या नहीं एक साल में हम जब बीमार पढ़ जाते हैं भारतवासी तो साल का करीब 6 लाख करोड रुपया हमारा खर्च हो जाता है उन बीमारियों का इलाज करने है इसलिए इतना पैसा फालतु में हम खर्च करें हर साल 6 लाख करोड ये बहुत बड़ी रकम है इससे बहतर ये है कि हम बीमार ही नहीं पढ़ें और स्वस्त रहें, सुखी रहें और ये 6 लाग करोड का जो खर्चा हम करते हैं बीमार पढ़ने पर अक्सर ये ऐलोपैथी की दवाएं खाने में खर्च होता है और जो ऐलोपैथी की दवाएं हम खा रहे हैं जैसे परसीटामोल, बेरालगन, बूटाजोन, आक्सिफिन बूटाजोन, एस्पिरिंट, डिस्पिरिंट, नोवालजिन ये सब ऐसी खराब दवाएं हैं जो दुनिया के देशों में 20 साल पहले बंद हो चुकी हैं भारत में धडले से बिक रही हैं और हमको बीमारियों से ज़्यादा गंबीर बीमारियों में फसा रही हैं ज़्यादातर दवाएं जो आप खाते हो वो किड्नी खराब कर देती हैं, लीवर खराब कर देती हैं आतों में घाव कर देती है, विकलांगता आ जाती है, पेरलिसिस हो जाता है, ब्रेन हैमरेज हो जाता है, हर्ट अटेक आ जाता है, दुनिया में लगबक इस समय 84,000 दवाएं बिकती हैं, और आपको सुनकर हैरानी होगी, उनमें से मात्र 117 दवाएं हैं जो काम की हैं, बाकी स चेला करोड करच करते हैं, ये बहुत दुख और अफसूस की बात है, और ये चेला करोड का खरचा समाज के वो लोग करते हैं, जिनको जिन्दगी में हर समय अपना आर्थिक स्थिती को देख के चलना पड़ता है, जिनकी आमंदनी बहुत नहीं है, जिनके घर में आमंदन झाल झाल